अलो फ्रीन दूस्तों सीजल साथ निभाना सात्या में गैना को अब राधिका इतना ज्यादा परेशान कर देगी और वो अनन्द जैसे इतलाग का नाम लेता है और इसे इतलाग की बेपस बस साइन भी करवा लेता और गैना भी हट हो रखी होती है और वो साइन कर भी देती ह जिसके बाद ने रादिका उसे कहती कि अब तो तुम्हारा यहां से जाने का वक्त आई गया है गहना तुम तो बड़ी घमंड से बोलती थी कि अनन्त कैस ऐसा नहीं है अनन्त तुम से प्यार करता है अब सच्चाई तुम्हारे सामने है अब रादिका अब का हो चुका है अनत और गेना तुम्हें ये घड़ छोड़ कर जाना ही पड़ेगा और अब तो तुम्हारा क्या ही होगा और गेना को बुरी तरह से वो टोचर करते वे नजर आती है तो गहना को भी बुरी तरह गुस्ता आजाता है और वो गहना को रादिका को जोड़दार तमाचा माद देती है और कह देती है कि भई तुम्हें इस चीज का तो भुगतना ही पड़ेगा जी हाँ दोस्तों यहाँ पर गहना एक नए अफ़ार में नजर आने वाली है और वो कह देगी कि यह घर छोड़कर तो मैं कभी नहीं चाओंगी चाहिए कुछ भी हो जाए अनन्द जी तो मेरे हैं और मेरे ही रहेंगे सिर्फ पसपसाइं कर देने से यह तलाक नहीं हो जाता है और इसके बाद ने यहाँ पर गहना राधिका की तरह ही सब के सामने और अनन्द के सामने ड्रामा करते वी नजर आएगी अब यहां बन से उसी कीचाल पर चलते हुए यहां राधिका की तरह ही ड्रामा करते हुए नजराय की गहना और राधिका को अब घर से निकालने का पूरा इंतिजाम करने वारी है जे दोस्तों अब घैना और अनन दोलों अपने अपने तरीके से राधिका का सचलाने की कोशिश करेंगे और काफी कुछ ट्विस एंटर सामित देखने को मुलने वाले हैं